कटनी शहर में किसान संघर्ष समिति के दो पदाधिकारी प्रधानमंत्री द्वारा किसानों के लिए लाए गए अध्यादेश के विरोध में बेल बन पूरे शहर में हल खींचते हुए दिखाई दिए। खेतों में खेती के लिए इस्तेमाल होने वाले हल जिसमें बैलों को लगा खेती का काम किया जाता है, उसी हल में जुत किसान संघर्ष समिति के दो पदाधिकारी खुद बैल बन पूरे कटनी शहर की सड़कों पर हल खींचते हुए तहसीलदार कार्यालय पहुंचे। किसान संघर्ष समिति डॉक्टर के ए के खान ने बताया कि प्रधानमंत्री ने जो किसानों के लिए अध्यादेश लाया है वह किसानों के लिए किसान विरोधी अध्यादेश है, जिससे किसान मजबूत नहीं होगा और उसकी कमर टूट जाएगी। किसान संघर्ष समिति के चेतु पटेल ने भी केंद्र सरकार और मध्य प्रदेश की बीजेपी सरकार के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के खिलाफ भी कहा कि इस लॉकडाउन में किसान और गरीबों को भी सरकार ने भूखा मार दिया और केंद्र सरकार के इस अध्यादेश से किसान और टूट जाएगा। इस बीजेपी की दोनों सरकार सिर्फ गरीबों को लूटने का काम कर रही है, चाहे वे बिजली का बिल हो या किसानों के लिए खाद बीज, सभी में सरकार बड़े उद्योगपति को फायदा पहुंचा रही है, जिसके विरोध में वे मजबूरन बेल बल हल खींच पीएम के नाम तहसीलदार को ज्ञापन दे किसानों के लिए लाए गए अध्यादेश वापस लेने की मांग की है। कटनी से संवाददाता हीरालाल विश्वकर्मा की रिपोर्ट।
जी, आ, इस तरीके से जो आप दोनों बैल बनकर एक हल खींच रहे हैं, इसका कारण क्या है और क्या मांगे हैं आपकी?
ये मोदी जी ने मजबूर कर दिया हम लोगों को, भाजपा सरकार ने मजबूर कर दिया कि अब किसान खुद अपने कंधों पे हल रख के जोतने का काम करे, क्योंकि लॉकडाउन लगा के पहले हमें मारा, बाद में तमाम मोदी जी ने घोषणाएं की कि हम किसानों के लिए ये देंगे वो देंगे, वो नहीं दिया, बल्कि प्राइवेटीकरण करने का काम मोदी जी ने किया। डीजल का रेट इतना बढ़ा दिया कि आज किसान दाने दाने के लिए मजबूर हो गया। यूरिया कम मिल रही है, डी ए पी कम मिल रही है, वहीं लाइट का दाम बढ़ा दिया। और तीन अध्यादेश जो मोदी जी लाए हैं वो किसान विरोधी है, इसलिए हम उनको नहीं मानते हैं। आज हम मोदी जी से जो मंडियां बंद करने का काम मोदी जी कर रहे हैं, मैं आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि अगर मंडियां बंद हो जाती हैं तो किसानों को उनका समर्थन मूल्य नहीं मिलेगा, बल्कि जो पूंजीपति लोग हैं वो स्टॉक करेंगे, खरीदी करेंगे और लूट मचाने का काम करेंगे। किसान उससे लगातार लौटेगा। ऐसे अध्यादेश को हम नहीं मानते। आज हम माननीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री महोदय के नाम पे ज्ञापन देंगे और ऐसे अध्यादेश की प्रतियों को जलाने का काम करेंगे, ताकि भाजपा की सोई हुई सरकार जागने का काम करे। और नहीं करती तो आज हमारा राष्ट्रव्यापी ये आंदोलन है, आज ये दिल्ली के अंदर भी ज्ञापन दिया जा रहा है। और अगर मोदी सरकार मानने का काम नहीं करती तो अब संसद में घुसने का काम किसान अंदर करेंगे, उसमें चाहे जान जाए या जान रह जाए या न रह जाए। एक तरफ माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि किसान हमारा अन्नदाता है, वहीं किसानों को मारने का काम खुद सरकार कर रही है। इसलिए प्रतीकात्मक आज हम लोग ज्ञापन देने के लिए जा रहे हैं।
हाँ भैया, आप जिस तरीके से सांची बैल बने हुए हैं, एक कंधे पर एक उनके सांची बैल हैं और एक आप भी बैल के रूप में काम कर रहे हैं, आपकी क्या शिकायतें हैं सरकार से?
माननीय जी से ये शिकायत तो खैर पूरे देश की है और हम लोग की तो खासकर आंदोलन किसान हितैषी करते रहते हैं और जो इनकी नीतियां हैं, चाहे मोदी जी की हों और चाहे शिवराज सिंह मामा जी की हों, किसान विरोधी सदा रही। चाहे वो सत्ता में बैठते हुए अध्यादेश लेके आया कि वो भूमि अधिग्रहण ऐसा होगा वैसा होगा, तो आज ये गति हो गई, दुर्गति हो गई किसान की कि आप जानते हो। और आप लोगों से भी प्रार्थना है मेरी कि सरकार को जगाने का काम करें। कैसे आठ घंटा बिजली देते हैं, रात में देते हैं, सांप बीछी का डर, चौबीस घंटा लाइट की बात करते हैं कि हम तो ले आएंगे, दे देंगे, दो रुपए में मिल रही है, फ्री में दे देंगे, लेकिन दिया इन्होंने कुछ नहीं। मंडी का प्राइवेटकरण कर दिया और लाइट का प्राइवेट का, यहाँ तक कि अब रेलवे को भी भेज दिए। तो ये प्राइवेटकरण हमको मंजूर नहीं है। और डीजल के रेट किसानों के लिए बोले थे कि सस्ता करेंगे, वो भी नहीं किया। इसलिए किसान विरोधी इनकी नीतियां हैं भारतीय जनता पार्टी की, तो हम इसे मंजूर नहीं करेंगे। हम किसान आंदोलन चलाएंगे, हम किसान हैं, इसके हित में हैं। मेरा नाम चैतू पटेल है, मैं पिछड़ा समाज पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हूँ। जय जवान जय किसान।
आज हल लेकर इधर पर इनकी क्या मांगे हैं?
नहीं, इनको बैल न कहें। ये श्री चैतू पटेल जी और डॉक्टर ए के खान जी किसान संघर्ष समिति के ओर से ज्ञापन देने आए हैं, अपने कंधे पर हल का लगाए हुए। इनने माननीय प्रधानमंत्री जी की महोदय के को एड्रेस करके किसान विरोधी अध्यादेशों को रद्द किए जाने एवं किसानों की विभिन्न मांग को लेकर ज्ञापन सौंपा है और इनके ज्ञापन को वरिष्ठ अधिकारियों के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री महोदय के कार्यालय तक प्रेषित किया जाएगा। और इस पर जो भी अगर कोई इसमें स्थानीय लेवल की समस्याएं होंगी जिनका निराकरण यहाँ से हो सकता है तो उसको हम लोग बैठ के निराकरण करने का प्रयास करेंगे।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.